जम्मू कश्मीर में ठंड बढ़ती ही जा रही है और अगर आप कश्मीर की बात करें तो कुछ कुछ जगहों पर जो है ये भी खबरें आ रही हैं कि वहां पर अपर रीचेस की अगर हम बात करें तो वहां पर जो है बर्फबारी जो है शुरू हो सकती है। वहीं अगर जम्मू की बात करें तो जम्मू में सुबह धूप खिली हुई थी, लेकिन अभी जम्मू में मौसम जो है वो काफी ज्यादा ठंडा हो चुका है और ये मौसम जो है अगले 24 घंटे तक ऐसा ही बना रहेगा। और आज जब मैं आपसे बात कर रही हूँ तब जब खबर आई थी कि वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के कारण पूरे जम्मू कश्मीर में बढ़ती हुई ठंड जो है वो आप लोगों को महसूस होगी, लेकिन उसका समय था आफ्टरनून से लेकर मॉर्निंग तक ऐसा हो सकता है, जो मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की तरफ से जो है हमें सोर्सेज की तरफ से जो है खबर आई थी। लेकिन आपको बता दें कि आफ्टरनून यानी आज दोपहर को ही मौसम खराब होना शुरू हो गया। और अभी अगर मैं आपको बता दूं तो फ्रेश अपडेट ये है कि श्रीनगर में भी जो है कुछ ही घंटों में बताया जा रहा है कि बर्फबारी शुरू हो सकती है। अगर मैं लोरन की बात करूं तो लोरन में जो है हल्की हल्की बर्फबारी जो है यानी स्नोफॉल शुरू हो चुका है। और वहीं अगर बात करते हैं मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की, वेदरमैन क्या कहता है? वेदरमैन कहता है कि पारा नीचे की तरफ आएगा, यानी कश्मीर घाटी की बात करें तो वहां पर पारा जो है काफी निचले स्तर पर आ चुका है और ये पारा इसी तरह से नीचे रहने वाला है। जितने भी लोग मेरे साथ जुड़े हैं वो अभी मुझे बता दें कि आप लोग कहां कहां से देख रहे हैं और कहां कहां पर मौसम के क्या क्या मिजाज हैं, ताकि आप लोगों से भी जो है वो बातचीत हो सके। अभी जहां पर मैं हूं आपको यहाँ पर बता दूं कि काफी ज्यादा ठंडी हवा जो है वो यहाँ पर चल रही है और आज सुबह सवेरे जो है वो यहाँ पर धूप थी, तकरीबन अगर बारह साढ़े बारह बजे की बात करें तो धूप थी, तो धूप के साथ साथ लेकिन अभी यहाँ पर धूप नहीं है। और जिस तरह से पारे की बात करें तो पारा जो है वो लगातार नीचे की तरफ आता हुआ दिखाई दे रहा है। इसी के साथ पहलगाम की अगर मैं बात करूं, कोकरनाग की बात करूं, उन कुपवाड़ा की बात करें, वहां गुलमर्ग की बात करें, वहां पर टेम्परेचर जो है वो काफी ज्यादा ठंडा है। आप लोग कहां कहां से देख रहे हैं आप लोगों को बताना है और मैं आप लोगों के साथ बात करती हूँ जहां से मैं आपको लोगों को दिखा रही हूँ, मैं जम्मू में हूँ। तो जम्मू में जो है देखिए अब जो है वो ठंड बढ़ चुकी है और ठंड के साथ साथ जिस तरह से मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की बात करें, ये मौसम ठंडा गर्म इसी तरह से चलता रहेगा दिसंबर 24 तारीख तक। आप जितने भी लोग हैं वो मुझे जो है बताएं आप लोग कहाँ कहाँ से देख रहे हैं, ताकि मैं उनके जो है सवालों के जवाब दूं और दूसरों को भी बता सकेगा। जो अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट से देख रहे हैं वहां पर भी क्लाउडी है बिल्कुल, पुलवामा में बिल्कुल मैंने पहले ही कहा अनंतनाग पुलवामा में ये जो है भारी बर्फबारी की भी चेतावनी दी गई है। और अपर रीचेस पर जिस तरह से मैंने अभी अभी लॉरन का एक वीडियो देखा, लॉरन के इस वीडियो में दिखाया गया था कि वहां पर जो है बर्फबारी पड़ना शुरू हो गई थी। तो ये जम्मू का मौसम है जो काफी ज्यादा आपको डस्की भी दिख रहा होगा कि जिसमें आपको ऐसे लग रहा है कि धूल मिट्टी भी है, तो धूल मिट्टी के साथ साथ यहाँ पर ठंड भी है। और जो वेदरमैन ने बताया कि अगले 24 घंटे तक जो है वो बादल इसी तरह से छाए रहेंगे, तो ये मैं बादलों का ही आपको तस्वीर दिखा रही हूँ कि आप देखिए आसमान में बादल छाए हैं और मौसम ऐसा लग रहा है कि तकरीबन एक से दो घंटे में यहाँ पर बारिश पड़ना जो है वो शुरू भी हो सकती है। और चलिए अभी जो है आपकी आपके कमेंट्स को जो है वो पढ़ते हैं, तो उस तरफ चलते हैं, आपके कमेंट्स पढ़ने की ओर चलते हैं और आप जो है वो बताइएगा कि आप जहां जहां पर हैं बर्फबारी कहां पर शुरू हो गई है उनके बारे में जो है वो जानना चाहूंगी। सऊदी अरेबिया से रियाज हैं हमारे साथ, पहलगाम से बिमला यूसुफ हैं, राघु बंदारिया हैं गुजरात से, ताबिश नासिर है कुपवाड़ा से, रंजीत सिंह राजपूत जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और उसके साथ डोडा, जो, जो डोडा से मेरे साथ जो जमालदीन है, मुझे बताइए कि डोडा में मौसम जो है वो कैसा है और मौसम के क्या कुछ सूरत हाल है। और जिस तरह से अगर हम यहाँ पर आप लोगों से बातचीत कर रहे हैं, आप लोगों से बातचीत करते हुए मैं दिखा दूं कि मौसम का मिजाज जो है वो ठीक नहीं रहने वाला, यानी दिसंबर 24 तक और दिसंबर 25 को क्रिसमस है, उसके लिए जितने भी लोग क्रिसमस फेस्टिव के लिए तैयारियां कर रहे हैं उन लोगों के लिए अच्छी खबर भी हो सकती है कि क्रिसमस पर जो है आप लोगों को धूप भी दिख सकती है, क्रिसमस पर आपको ऐसा मौसम भी दिख सकता है, क्योंकि जो मौसम के मिजाज हैं वो दिसंबर 24 तक ही बिगड़े हैं। दिसंबर 25 को हो सकता है कि वो ठीक हो जाएं और अगले 24 घंटे तक यहाँ पर जो स्नोफॉल भी हो सकता है। स्नोफॉल कश्मीर में होगा, जम्मू में तो स्नोफॉल होगा नहीं। हाँ, अपर रीचेस पर स्नोफॉल अभी तक शुरू हो चुका है। जो मैंने वीडियोस देखी है उनके हिसाब से बता दूं, जो सोर्सेज के हवाले से मेरे पास खबर है, आपको बता दें कि कल जो दिसंबर 17 है और दिसंबर 24 तक जो है वेदर ड्राई रहेगा और क्लाउडी जो है वो बताया गया है कि आज से लेकर सुबह सवेरे तक मौसम के जो है सूरत हाल ठीक नहीं होने वाले। इसी के बाद जो है सर्दी बढ़ेगी और सबसे बड़ी बात यह है कि सर्दी बढ़ने में आप लोगों को अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है, आप लोगों को जो अपने आप को ठंड से बचाना है, क्योंकि जब ये ठंड आपको एक बार लग गई ना, फिर आप बीमार पड़ जाएंगे। तो फिर हम आपके सामने रोज़ रोज़ आते हैं, तो हमारी एक इंस्ट्रक्शन है आपको कि आप अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। और जिस तरह से अभी मैं आपके सामने एक खबर लेकर आई हूँ, तो मैं आपको बता दूं कि बिल्कुल हमें भी ठंड लग रही है। सुबह सवेरे जो है हमें लगा था कि आज जम्मू में धूप खिली है, तो इतने ज़्यादा प्रिकॉशंस हमने भी नहीं लिए, लेकिन अब जो है यहाँ पर जो है ठंड बढ़ चुकी है और बिल्कुल ठंड लग भी रही है। अगर आप मेरे चारों तरफ देखेंगे, पेड़ों के पत्ते हिल रहे हैं, हवाएं चल रही हैं, लेकिन काफ़ी ज़्यादा डस्की मौसम है। और जितने भी लोगों से अगर बात करना चाहेंगे यहाँ पर, तो अभी जिस तरह से लोगों को बता दें कि मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की तरफ से ये हिदायत है, आज ये पहले ही खबरें आ चुकी थी कि दिसंबर 16 है, आज दोपहर से लेके कल सुबह तक मौसम खराब होगा, लेकिन मौसम ने करवट जो है वो दोपहर को ही ले ली थी। और साथ ही साथ अगर अभी आपको बताने की मैं कोशिश करूं, कुपवाड़ा, अनंतनाग की बात करें, बारामूला की बात करें और इसी के साथ अगर मैं बात करूं शोपियां की, तो वहां पर जो है तापमान काफी ज्यादा नीचे है। जिस तरह से पुंछ रजौरी की बात करें, वहां पर भी जो है वो ठंड है, डोडा की बात करें वहां पर भी ठंड है, लेकिन मेन सिटी अगर मैं आज जम्मू की बात करूं और बाकी एरियाज की बात करूं कश्मीर में, तो हल्की हल्की धूप थी, लेकिन अब आज अभी सूर्य देवता जो है वो पूरी तरह से गायब हो चुके हैं, यहाँ पर नहीं दिखाई दे रहे। तो इसका मतलब यही कि मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने जो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस का जिक्र किया था, वो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस आपको इस हवा में दिखाई दे रही होगी। उनका यही मतलब था कि जो हवाएं चलेंगी उनमें धूल मिट्टी के साथ साथ जो है आप लोगों को यहाँ पर ठंडी ठंडी जो है हवा भी लगना शुरू हो जाएगी। और अभी देखिए, उमर शाह है मेरे साथ, वो कह रहे हैं क्लाउडी है, कुलगाम में बहुत ठंड है। बिल्कुल मैंने कुलगाम का जिक्र किया, वहां पर बहुत ठंड है। और यहाँ पर लद्दाख की अगर हम बात करें तो अगर कोई लद्दाख से हो वो भी हमें बता दे, क्योंकि लद्दाख में ठंड है ये हमें पता है, लेकिन लद्दाख में कहाँ तक ठंड है, यानी कितना माइनस में चल रहा है, उसके बारे में जो जानकारी नहीं। कुपवाड़ा का मैं आपको बता दूं तो लो ऑफ -17 डिग्री सेल्सियस यहाँ पर जो है दर्ज किया गया है।
Against minus four point two degree Celsius. Previous night की बात करें 4.2 था तो भी 1.7 डिग्री सेल्सियस जो है हो चुका है। और अगर मैं यहाँ पर कोकरनाग की बात करूँ जो साउथ कश्मीर में है, वहां पर 3.6 सेल्सियस है, जबकि रात की अगर बात करूँ 1.96 सेल्सियस था। पहलगाम की अगर मैं बात करूँ तो पहलगाम में भी पारा जो है काफी ज्यादा लुढ़क रहा है। गुलमर्ग की बात करें, सोनामर्ग की बात करें, सिंथन टॉप की बात करें तो इन सब एरियाज में भी जो है काफी ज्यादा बर्फबारी होने के आसार भी हैं और कई कई जगह पर अपर रीचेज में जो है बर्फबारी शुरू भी हो चुकी है। और सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ पर आखिर में आपको बताना चाहूंगी, क्योंकि हमारी कोशिश रहती है कि आप उस तारीख को अपने जहन में डाल लें। आज दिसंबर 16 है और दिसंबर 16 में बता दिया कि सुबह तक ऐसा ही मौसम रहने वाला है और दिसंबर 17, जब आप दिसंबर 17 के आफ्टरनून के बाद आएंगे तो हो सकता है ड्राई वेदर है, लेकिन उस ड्राई वेदर में मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट यानी वेदरमैन कहता है कि ठंड बढ़ेगी, ठंडी हवा जो है वो बढ़ेगी जितना बाकी बढ़ रही थी। आप लोग हमारे साथ इस अपडेट पे बने रहे। आपने जो अपने वैल्यूएबल कमेंट दिए, लोग फिर भी बताते रहिएगा कहाँ कहाँ पे कितनी ठंड है। और मैं जम्मू से थी, जम्मू में मौसम जो है बहुत ठंडा हो चुका है और आप जहां से भी देख रहे हैं अपने एरिया को मेंशन कर रहे हो, बताएं वहां पर बर्फबारी हो रही है, स्नोफॉल हो रहा है या क्लाउडी मौसम है। तो इस अपडेट को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि लोगों को भी पता चले कि अब उन्हें गर्म कपड़े और ज्यादा पहनने और अपने आप को जो है बचाना है, प्रोटेक्ट करना है।